नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। तो भाई कुछ विद्यार्थियों ने रिकमेंड किया कमेंट बॉक्स में कि सर जी एक एयर इंडिया में अप्रेंटिसशिप आ रखी है, प्लीज़ उस पर अपडेट दीजिए कैसे अप्लाई करना है। तो मैंने रिसर्च किया और आप लोगों के लिए अपडेट लेकर आ गया हूँ। पाँच छः ट्रेड इसमें दे रखी है जिसमें आईटीआई वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। आप एस सी से हैं तो भी अप्लाई कीजिए, एन सी से तो भी अप्लाई कीजिए। एयर इंडिया आप जानते हैं, एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। देखो भाई ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन पोस्टिंग आप लोगों की वेस्ट बंगाल का एक दमदम करके जगह है, वहाँ पर होगी। कैसे अप्लाई करना है आपको मैं बता दूंगा। एज का क्राइटेरिया इन्होंने नहीं दे रखा कितनी एज वाले अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो पैसा है वो आपको आठ हज़ार रुपये के आसपास मिलेगा। देखो एयर इंडिया से अप्रेंटिस करने का इतना बड़ा फ़ायदा नहीं है, लेकिन आप लोग जो पूछ रहे थे कमेंट बॉक्स में कि सर जी वीडियो लेकर आइए, तो मुझे लाने पड़ी आप लोगों के लिए। जिन बच्चों की परसेंटेज बहुत अच्छी है, नाइन्टी है, एटी है, एटी फाइव है, उनको रिकमेंड नहीं करूँगा अप्लाई करें। वो कुछ बड़े डिपार्टमेंट में अप्लाई कर लो। अगर जिनकी परसेंटेज पचास है, पचपन है, चालीस है, तैंतीस है, वो बच्चे एयर इंडिया में अप्लाई कर लो, क्योंकि उन बच्चों का मन अप्रेंटिसशिप करने का होता है। तो ये विभाग ऐसे हैं जहाँ पर आप लोगों को सिखा दिया जाता है। लेकिन इस विभाग की मैं आप लोगों को ये नहीं बोल सकता उम्मीद कि इसमें कोई नौकरी निकलती है और अप्रेंटिस वालों को हायर किया जाता है। हाँ, यहाँ से अप्रेंटिस करने के बाद अगर किसी और विभाग की नौकरी निकलती है और वहाँ पर बोला जाता है कि अप्रेंटिस वालों को ही लिया जा रहा है, तो फिर जो है आप लोग जा सकते हैं, अगर वो अदर डिपार्टमेंट के अप्रेंटिसशिप वाले बच्चों को विभाग अलाउ करता है तो। बाकी मैं कैसे अप्लाई करना है बता देता हूँ। एज के लिए टेंशन मत लो, ठीक है, कितनी भी एज वाले अप्लाई कर लो अगर आप एलिजिबल हैं तो। परसेंटेज कितनी चाहिए इसके लिए भी छोड़ दो, अगर पास से अप्लाई कर लो। अगर आप ये जो है बात कर रहे हैं पैसे की, तो पैसे मैंने आपको बता दिया आठ हज़ार से ऊपर ही आपको मिलेगा। वो साढ़े आठ भी हो सकता है, सवा आठ भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है डिपार्टमेंट पे। कैसे अप्लाई करना है, अप्रेंटिस पोर्टल पे लॉगिन करना है। अप्रेंटिस का जो अपॉर्चुनिटी वाला पार्ट होता है उस पर आपको जाना है, ये आप देख सकते हैं। मैं सीधा जो है आपको फ़ोन से करके दिखा रहा हूँ ताकि आप अप्लाई कर लो। बहुत सारे बच्चे अभी भी बोलेंगे कमेंट बॉक्स में कि सर जी ऐसे विभाग की अप्रेंटिसशिप है, जाएँ या ना जाएँ। तो मैंने आपको बता दिया किसको जाना है किसको नहीं जाना। इसके बाद आपको कुछ नहीं करना, आपको जो है सीधा ये जो लोकेशन दे रखी है सर्च लोकेशन में वेस्ट बंगाल डाल देना है। आप यहाँ पर सिंपल वेस्ट बंगाल डालेंगे तो आप लोगों के सामने जो है यहाँ पर ट्रेड आ जाएगी। कौन कौन सी ट्रेड है अभी जो है आपको दिख जाएगा नीचे कौन कौन सी ट्रेड है। तो यहाँ पर जो है आप लोगों को जैसे ही ये सर्च हुआ, सर्च खत्म होने के बाद नीचे आपको रिफ्लेक्ट हो जाएगी कौन कौन सी वैकेंसी है कौन कौन से विभाग में। तो एयर इंडिया की मैं बात कर रहा हूँ, अन्य की मैं बात नहीं कर रहा। बाकी अदर स्टेट के बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन देख लो भाई दमदम जाना है वेस्ट बंगाल में तो भरिए, नहीं जाना है तो भरने के बाद सोच लो कि ज्वाइन करना है नहीं करना। कॉन्ट्रैक्ट दस बार सोच के इसका जो एक्सेप्ट करना, क्योंकि एक बार चुंगल में आ गए तो फिर जो है दिक्कत हो जाएगी, फिर कैंसिल करने में दिक्कत होती है। फिटर वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। सिंपल अप्लाई करने के लिए यहाँ से जाना, अप्लाई पे क्लिक करना, यहाँ से दमदम सिटी सिलेक्ट करना, एक ही दमदम एरिया सिलेक्ट करना और ये ओके पे क्लिक करना, डन, ये अप्लाई हो गया, ठीक है, सक्सेसफुली अप्लाइड। ऐसे ही आपको और भी अपॉर्चुनिटीज़ दे रखी है। इलेक्ट्रिशियन वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, कारपेंटर वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, प्लम्बर वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एक और ट्रेड दे रखी है मेसन, वो इन्होंने नेक्स्ट पेज में दे रखी है। मैं सेकंड पेज पे क्लिक करूँगा सेकंड पेज पे जाऊंगा तो मेरे सामने जो है एक और अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आ जाएगी। तो अभी गया नहीं इस पर, हाँ आप चले गया। तो अभी हमारे सामने सिविल वर्क मेसन वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, तो मैं इसमें भी अप्लाई करके दिखा देता हूँ। लेकिन एक बच्चा एक ही में अप्लाई करेगा, ऐसे नहीं दस में आप लोग अप्लाई कर लो। मैंने आप लोगों को बता दिया कि क्या करना है। और अगर आपको डिटेल्स देखनी है इस अप्रेंटिस की तो यहाँ पे व्यू का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे, आपको सारी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगी। ये आप देख सकते हैं कि क्या है, कितना पैसा मिलेगा, ड्यूरेशन क्या है। ऐसे एक साल के लिए हायर किया जाता है और आप स्टाइपेंड इतना दे रखा है, इसके गौर मत करना है इस पर, इसमें आठ हज़ार से ऊपर ही मिलेगा, ये अपडेट नहीं हुआ है। और ये अप्रेंटिसशिप अपॉर्चुनिटी इन्होंने बदतमीजों ने इक्कीस तारीख को तो इकतीस तारीख को तो अपडेट की थी, लेकिन इनका पोर्टल इतना घटिया है, जो चीज़ अगर इकतीस तारीख को अपडेट हो रही है वो दो हफ्ते बाद रिफ्लेक्ट होती है। पता नहीं क्या ड्रामा है इनके पोर्टल का। बाकी एक मुझे इंपॉर्टेंट और अपडेट देनी है आप लोगों को, जो ए I T T वाले बच्चे हैं ना, उनके लिए एक अपडेट आई है। जो हमारा नया पोर्टल है, पुराना पोर्टल है ना, यहाँ पे थर्ड लिस्ट जारी करी है कैंडिडेट की जिन्होंने रजिस्टर्ड किया था एक सौ दस बी राउंड में, ठीक है। इसकी मैं अपडेट आपको गौरव जंक्शन चैनल पे दूंगा। बाकी जो अप्रेंटिसशिप वाले बच्चे हैं, जीवन में अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं, आपको पता ही है आपका ए I T T का एग्जाम होता है, तो कुछ बुक्स दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, जाके देख लेना और इसे अप्लाई कर लेना। लेकिन मैं फोर्स नहीं करूंगा आप लोगों को ज़बरदस्ती जाके जो है यहाँ पे ज्वाइनिंग करें। पहले आप लोगों को डिसाइड करना है। अगर आप सिलेक्ट हो जाते हैं तो हमारी ईमेल आईडी जो है online and offline Gyan, उस पर हमें कॉन्टैक्ट कर लेना, हम आपको गाइड कर देंगे, परेशान होने की आपको ज़रूरत नहीं है। बाकी मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि जो जो अपॉर्चुनिटीज़ आती है उसको मैं टाइमली आपको इन्फॉर्म करूँ। अभी थोड़ा आप लोगों को पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि हमारे देश का अभी पता नहीं क्या ड्रामा चल रहा है कि जितने भी विभाग है ना, आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हायर कर रहे हैं। कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे तो हायर कर रहे हैं, ऊपर से आप लोगों का एक्सपीरियंस भी मांग रहे हैं। तो थोड़ा सा बच लें इससे, फिर देखते हैं कि क्या होता है। ये सारी चीज़ें निकल जाने दीजिए। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, जुड़े रहिए, सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबा के रखिए। जो भी अपॉर्चुनिटी आती है I promise कि उसकी जानकारी मैं आपको ज़रूर दूंगा। धन्यवाद।